हेलो फ्रेंड्स, स्वागत है आपका आपके अपने Legal चैनल soch Par prahaar में। मैं हूं advocate sunny sharma और दोस्तों आज की इस वीडियो में मैं आपको ऑनरेबल supreme court का एक बहुत इंपॉर्टेंट निर्णय बताने वाला हूं। दोस्तों आप सभी के साथ एक प्रॉब्लम होती है कि अगर आपके मैट्रिमोनियल विवाद लंबे समय से चल रहे होते हैं तो एक दुविधा होती है, क्या हम Second Marriage कर सकते हैं, क्या हम Second Marriage में जा सकते हैं। तो इस पर भी बहुत इंपॉर्टेंट जानकारी आज की इस वीडियो में मैं आपको दूंगा। साथ ही आपको बताऊंगा एक ऐसा Judgement जहां माननीय supreme court ने पति को 498A के अपराध से दोषमुक्त कर दिया, 498A को उसके खत्म कर दिया। बहुत ही इंपॉर्टेंट Judgement है दोस्तों ऐसे सभी लोगों के लिए जिनके साथ भी मैट्रिमोनियल विवाद है। वीडियो में दोस्तों आखिरी तक बने रहिएगा, वीडियो से आपको बहुत कुछ सीखने को मिलेगा। और यदि आपने अभी तक भी चैनल को Subscribe नहीं किया है तो चैनल को Subscribe करके नोटिफिकेशन बेल पर जरूर क्लिक कर दे, क्योंकि आप लोगों के लिए इस तरह के videos हर रोज मैं लेकर के आता रहता हूं। तो चलिए दोस्तों पूरे मामले को समझते हैं। यहाँ पे जो पति था 1980 में उसकी शादी हो गई थी और उसने 1990 में पहली पत्नी को बिना divorce दिए दूसरी शादी कर ली। 1991 में दूसरी जो पत्नी थी उससे उसको एक बेटी हो गई। दोनों ही पत्नियां उसके एक ही घर में अलग-अलग पोर्शन में रहती थी। अब कुछ समय के बाद जो उसकी दूसरी पत्नी थी उसने उस पर इल्जाम लगाया कि वो उससे प्यार नहीं करता है और वो केवल उसके पैसे से प्यार करता है, उसे धमकाता है, डराता है और उसने उसे धोखा दिया है। उसकी एक पत्नी और तीन बच्चे पहले से ही थे और ये बात छुपा करके उसने उससे शादी कर ली है। और साथ ही ये भी इल्जाम लगाया कि उसको टॉर्चर किया जाता है, प्रॉपरली फूड प्रोवाइड नहीं किया जाता है उसको, और जो उसकी सैलरी है पति और उसके घर वाले उस पर नजर रखते हैं, उस पर डिपेंड रहते हैं। और ये भी बताया कि जो मेरा पति है वो मुझे जान से मारने की धमकी देता है। और इसके साथ साथ उसने कहा कि जो पति है वो पहली पत्नी के साथ अलग कमरे में सोता है और वो अपनी छोटी बेटी के साथ अलग कमरे में सोती है। अब एक दिन जब पति और उसकी पत्नी दोनों सो रहे थे तो उसने उनके कमरे से उसकी छोटी बेटी के रोने की आवाज सुनी। तो सुबह जब वह वहां पे पहुंचे तो पता चला जो दूसरी पत्नी है वो कुएं में कूद गई है और उसकी मृत्यु हो गई है। इसके बाद दोस्तों उसका पोस्टमार्टम हुआ और पोस्टमार्टम रिपोर्ट में आया कि डूबने की वजह से उसकी मौत हुई है। अब दोस्तों उसने जो सारे इल्जाम लगाए थे एक लेटर में लिखे थे और इस लेटर के बेस पे 498A और 306 IPC का मुकदमा पति और पहली पत्नी के ऊपर दर्ज हो गया। कुछ समय के बाद इसकी चार्जशीट पेश हो गई। चार्जशीट भी 498A और 306 IPC में दोनों के खिलाफ पेश हो गई। अब दोस्तों मामला चला, ट्रायल कोर्ट ने सारे तथ्यों को देखा और सारे तथ्यों को देखने के बाद जो पहली पत्नी थी उसको दोषमुक्त कर दिया, लेकिन पति को सजा कर दी। अब दोस्तों जो पति था उसने क्रिमिनल अपील डाली हाई कोर्ट में। अब हाई कोर्ट ने भी पूरे मामले को देखा, सारे तथ्यों को देखा और हाई कोर्ट ने भी ये माना कि भाई जितना कुछ उसने लेटर के बेस पे बोला है उन सब के बेस पे 498 तो बनता है, लेकिन 306 नहीं बनता, कहीं से भी साबित नहीं होता कि उसको ऐसा करने के लिए उसके पति ने उकसाया था। तो हाई कोर्ट ने इस मामले में 498A को बरकरार रखा और 306 IPC को हस्बैंड के ऊपर से हटा दिया। अब दोस्तों इसके खिलाफ हस्बैंड माननीय supreme court में गया। अब supreme court ने भी पूरे मामले के सारे तथ्यों को देखा और दोनों ही कोर्ट की, ट्रायल कोर्ट की और हाई कोर्ट की फाइंडिंग्स को भी देखा।
अब supreme court ने माना कि जो ये लेटर है इसके अलावा कोई भी एविडेंस ऐसा नहीं है जो कि साबित करता हो कि उस महिला के साथ किसी भी प्रकार की फिजिकल और मेंटल क्रुएल्टी हुई हो। और सारी चीजों को देखते हुए माननीय supreme court ने हाई कोर्ट का जो जजमेंट था उसको सेट असाइड कर दिया और जो पति था उसको 498A IPC से भी मुक्त कर दिया। तो दोस्तों इस तरह से जो पति था वो 498A से फ्री हो गया। अब यहां पर एक और तथ्य है जो आप लोगों के लिए बहुत इंपॉर्टेंट होगा। देखिए, उसने पहली शादी 1980 में की थी, दूसरी शादी 1990 में की थी। अब मैं थोड़ा सा हट करके आपके सामने एक व्यू रख रहा हूं जिससे आपको चीजें क्लियर होंगी, और ऐसे बहुत सारे मामले मेरे पास आ भी चुके हैं, उनके आधार पर आपको बता रहा हूं। अब जैसे कि आप लोग जानते हैं कि दूसरी शादी करना अपराध है यदि आपने पहली शादी से divorce नहीं लिया है, लेकिन इस मामले में मामला देखिए ट्रायल कोर्ट से लेकर supreme court तक गया, लेकिन इस मामले में पति के ऊपर कोई भी कार्यवाही नहीं हुई। क्यों नहीं हुई? उसका कारण है, देखिए अगर आपके साथ दोनों पत्नियां अपनी मर्जी से रहती हैं तो कोई भी प्रॉब्लम नहीं है। ऐसे बहुत से मामले आते हैं जहां दो पत्नियां एक ही घर में रह रही होती हैं और साथ साथ रह रही होते हैं, उन्हें कोई प्रॉब्लम नहीं है, तो कोई दिक्कत नहीं है, क्योंकि केवल आपका पार्टनर ही आपके ऊपर बाइगेमी का मुकदमा फाइल कर सकता है कि इसने मेरे रहते हुए मुझसे divorce लिए बिना दूसरी शादी कर ली। यदि आपका पार्टनर इसमें कोई ऑब्जेक्शन नहीं उठाता है तो कोई बाहर का व्यक्ति आपके ऊपर मुकदमा दर्ज नहीं कर सकता है। तो इसलिए अगर आप ये सोचते हैं कि आपके साथ दो पत्नियां रह रही हैं और दोनों का आपस में कोई प्रॉब्लम नहीं है फिर भी आपके ऊपर रिस्क है, तो नहीं है। आपकी दोनों में से कोई एक पत्नी जाकर के 494 या 495 का मुकदमा दर्ज कराए तभी आपको प्रॉब्लम हो सकती है, अदरवाइज कोई प्रॉब्लम नहीं है। आप लोगों के रेफरेंस के लिए दोस्तों इस जजमेंट का लिंक मैं इस वीडियो के नीचे डिस्क्रिप्शन में दे रहा हूं, वहां जाकर के आप इस जजमेंट को पूरा पढ़ भी सकते हैं, कॉपी और डाउनलोड कर सकते हैं। नेक्स्ट वीडियो में नई Legal जानकारी के साथ मैं आपसे फिर मिलता हूं, तब तक के लिए good bye and thank you for watching, take care.